नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। खबर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास से जुड़ी हुई है। जो खबर मिली है उसके अनुसार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan ने कल रविवार को पार्टी की आपात बैठक बुलाई है। यानी कि कल तमाम जो राष्ट्रीय और प्रदेश के पदाधिकारी हैं वो कल पटना में chirag paswan की अध्यक्षता में बैठक करेंगे और पार्टी की ये बैठक आपात बुलाई गई है। यानी अचानक से chirag paswan के तरफ से ये आदेश जारी किया गया है और तमाम पदाधिकारियों को कल पटना में हाजिर रहने को कहा गया है। और इसके बाद से ही अब आप अनुमान लगा सकते हैं कि बिहार की राजनीति में chirag paswan कुछ बड़ा करने जा रहे हैं। हाल के समय में जिस तरीके से chirag paswan ने हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का ऐलान किया, उसके बाद से ही कई तरह की चर्चाएं चलने लगी थी और अब वो लगातार ये भी कह रहे थे कि गठबंधन के ऐलान को लेकर अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा। ऐसे में जो कल रविवार को पार्टी की आपात बैठक बुलाई गई है, जिसमें तमाम राष्ट्रीय और प्रदेश के पदाधिकारियों को शामिल होना है, ये अनुमान लगाया जा रहा है, कयास लगाया जा रहा है, चर्चाएं हैं कि गठबंधन को लेकर chirag paswan तमाम नेताओं से, पदाधिकारियों से बातचीत करेंगे और इस बैठक में गठबंधन पर मुहर लग सकती है। खबर है कि एनडीए में chirag paswan शामिल हो रहे हैं और उनके शामिल होने को लेकर यह भी खबर है कि वो मंत्री भी बन सकते हैं। 16 से 17 तारीख के आसपास में मंत्रिमंडल विस्तार केंद्र का हो सकता है और उसमें chirag paswan केंद्रीय मंत्री बन सकते हैं, लेकिन उससे पहले एनडीए में शामिल होना होगा chirag paswan को। और उसके लिए हो सकता है कि कल chirag paswan ने जो बैठक बुलाई है उसमें इस बात पर मुहर लग जाए कि लोजपा रामविलास अब एनडीए का हिस्सा होगी। chirag paswan लगातार बिहार की राजनीति में अपने संगठन को खूब मजबूत कर रहे हैं, हर जिले का दौरा भी करते हैं, लोकप्रियता भी उनकी खूब बढ़ी है, लेकिन इस दौरान अभी तक किसी गठबंधन का हिस्सा नहीं है। कहते थे कि चुनाव आएगा तो गठबंधन करेंगे, लेकिन अब उनके भी सुर बदल गए हैं। अब वो कहते हैं कि चुनाव का इंतजार नहीं करेंगे, बहुत जल्द गठबंधन पर आपको कुछ ना कुछ जानकारी देंगे। और अब ये आपात बैठक को उसी से जोड़कर देखा जा रहा है। तमाम जो प्रकोष्ठों के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं, वो तमाम नेता भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। chirag paswan खुद इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे और इस बैठक में गठबंधन को लेकर मुहर लग सकती है। chirag paswan बीजेपी के साथ गठबंधन को ऐलान कर सकते हैं, एनडीए में शामिल हो सकते हैं। हालांकि ये भी खबर है कि कल बैठक के बाद chirag paswan दोपहर में दिल्ली के लिए रवाना भी हो जाएंगे और वहीं पर जाकर गठबंधन पर अंतिम मुहर भी लगेगी। सीट शेयरिंग को लेकर अब तक पूरी तरह से बात फाइनल नहीं हुई है, लेकिन कहा जा रहा है कि कल जब पार्टी की आपात बैठक होगी उसमें सीट को लेकर बातचीत भी हो जाएगी, सीट शेयरिंग को लेकर और तमाम चीज़ों के बातचीत के बाद chirag paswan दिल्ली में जाकर बीजेपी के शीर्ष नेताओं से मुलाकात करेंगे और फिर वहीं पर गठबंधन को लेकर chirag paswan मुहर भी लगा सकते हैं। और अगर chirag paswan कल दिल्ली जाते हैं तो खबर यह है कि एनडीए में अगर शामिल हो गए तो केंद्र में मंत्री बनकर ही फिर वापस पटना लौटेंगे। ऐसे में अब कल की जो बैठक है लोजपा रामविलास की, उसको लेकर अब काफी ज्यादा चर्चा शुरू हो गई है। बाजार कयासों के गर्म हो गए हैं, राजनीतिक चर्चाएं अब जोर पकड़ने लगी हैं। chirag paswan हाल के दिन में जिस तरीके से बोल रहे थे और अब ये आपात बैठक ये इशारा करता है कि chirag paswan की डील अब बीजेपी से लगभग फाइनल हो चुकी है और अंतिम मुहर पार्टी के पदाधिकारियों के साथ बैठकर लगेगी और फिर जो औपचारिक ऐलान करना होगा वो दिल्ली में जाकर बीजेपी के नेताओं के साथ, बड़े शीर्ष नेताओं के साथ मुलाकात करके वहां पर औपचारिक ऐलान भी किया जा सकता है। तो कल के इस बैठक को लेकर इंतजार करना होगा, देखना होगा क्या कुछ निकलकर सामने आता है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।